Hello everyone, Learnaculous Classes के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं JCERT class 6 की English. इसके Unit-2A The King and the Tree Goddess इस चैप्टर को हम लोग करने जा रहे हैं। ठीक है, इसके क्वेश्चन आंसर को वन बाय वन करके देखेंगे, साथ ही चैप्टर को भी समझने की कोशिश करेंगे। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसमें फर्स्ट है आपका ए, एक्सप्लोर द टेक्स्ट। इसमें जो भी क्वेश्चन हैं चलिए उसको देखते हैं। पहला है state whether the following statement are true और false. कहता है कि जो भी स्टेटमेंट यहाँ पे दिया जा रहा है आपके सामने वो सारा स्टेटमेंट सही है या गलत है, आपको वन बाय वन करके बताना है। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला है a demon lived in the deodar tree. कहता है कि जो राक्षस था वो देवदार ट्री में रहता था। ये सही है या गलत है? ठीक है, तो इसका आंसर है false, ये गलत है। देवदार ट्री जो था उसमें कौन रहता था? Tree Goddess रहती थी, ना कि डेमन रहता था। ठीक है, चलिए नेक्स्ट करते हैं। The king wanted his palace to be as magnificent as a temple. कहता है कि जो राजा था वो चाहता था महाराज कि उनका जो palace हो, उनका जो महल हो, वो टेम्पल से भी ज़्यादा बड़ा हो। सही या गलत? तो ये बिल्कुल भी सही है कि वो चाहता था कि उसका जो palace है वो क्या होना चाहिए, वो महल उनका मंदिर से भी ज़्यादा बड़ा होना चाहिए। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The Prime Minister protested when the king wanted to cut the deodar tree. कहता है कि जब महाराज चाहते थे कि deodar tree को काटा जाए तो Prime Minister मतलब उनके जो मंत्री थे, ठीक है, वो मंत्री ने चाहा कि उसको, उसकी जो है रक्षा की जाए, उसको प्रोटेस्ट किया, मतलब उसकी रक्षा करने के लिए। ये सही है या गलत? तो ये आंसर जो है आपका बिल्कुल गलत है। ठीक है, King ने जो है कुछ, कुछ भी प्रोटेस्ट नहीं किया था, एक भी बार महाराज को मना नहीं किया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The Tree-Goddess spoke in a voice that was like the song of a bird. कहता है कि जो Tree-Goddess थी, यानी कि जो वृक्ष था देवदार वृक्ष, वो कैसे जो है बात करता था, जस्ट लाइक एक बर्ड जैसे सॉन्ग गाती है ना, गाना गाती है चिड़िया, उसके जैसा। ये सही है या गलत है? तो ये बिल्कुल भी गलत है। ठीक है, तो इसका आंसर क्या होगा? false. नेक्स्ट क्वेश्चन है taking the example of the king no one build their houses of wood any more. कहता है कि यदि एग्जाम्पल, किसका एग्जाम्पल लेकर के, King का एग्जाम्पल लेकर के कोई भी जो है अपना हाउस जो है आगे से किसका नहीं बनाएगा, लकड़ी का नहीं बनाएगा। उन्होंने किसका एग्जाम्पल लिया? राजा का। तो ये स्टेटमेंट सही है या गलत? तो ये स्टेटमेंट क्या है? सही है। तो इसका आंसर क्या होगा? true. ठीक है, इस तरह से हमने इस, इस क्वेश्चन को कंप्लीट किया। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस। यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस दिए हुए हैं, उसका क्या करना है, आपको आंसर करना है। ठीक है, तो चलिए देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है Why was the deodar tree chosen to build the palace? कहता है कि महल को बनाने के लिए देवदार वृक्ष ही क्यों चुना गया? तो इसका आंसर है deodar tree chosen to build the palace because it was the strongest and tallest tree in the kingdom. कह रहा है कि देवदार वृक्ष को इसलिए चुना गया palace बनाने के लिए, महल बनाने के लिए, क्योंकि ये जो वृक्ष था वो पूरे किंगडम में, मतलब पूरे राज्य में जो है वो सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्गेस्ट था, सबसे अधिक मजबूत था और सबसे अधिक लंबा था। ठीक है, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है question number two, why couldn't the King's man bring the deodar tree from the forest? कहता है कि जो राजा के, महाराजा के जो आदमी लोग थे King's मैन, वो लोग देवदार वृक्ष को फॉरेस्ट से क्यों नहीं ला सके? इसका आंसर है the King's man couldn't bring the deodar tree from the forest because there was great distance between the forest and the city. कह रहा है कि महाराज के जो लोग थे, जो व्यक्ति थे महाराज के, जिन्होंने महाराज ने जिन्होंने भेजा था, जिनको जंगल से देवदार वृक्ष काट कर लाने के लिए, वो लोग नहीं ला सके क्योंकि वहाँ जो फॉरेस्ट था, यानी कि जो जंगल था और जो शहर था, उसके बीच की दूरी जो है वो काफ़ी अधिक थी। ठीक है, चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नंबर थर्ड है why did the people worship the deodar tree? कहते हैं कि लोग जो हैं वो देवदार ट्री को क्यों वर्शिप करते थे, उसकी पूजा क्यों करते थे? इसका आंसर है the people worship deodar tree because within it lived a goddess and it was goddess who gave to the tree its great strength, size and beauty. लोगों का ऐसा मानना था, लोग उसकी पूजा इसलिए करते थे क्योंकि देवदार वृक्ष में क्या रहती थी, गॉडेस रहती थी, देवी रहती थी। एंड it was goddess, और वह देवी ही थी जिन्होंने क्या किया था, देवदार वृक्ष को इतनी शक्ति दी थी, बड़ा सा उनका साइज दिया था और उसकी सुंदरता भी उसको प्रदान किया था। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है how did the Prime Minister and his man pay their respect to the to the tree goddess? कहता है कि जो Prime Minister थे और उनके जो व्यक्ति लोग थे, उनके जो आदमी थे, उन लोगों ने Tree-Goddess को अपना जो आदर सम्मान दिया वो किस प्रकार दिया? इसका आंसर है the Prime Minister and his man came with garland, lamp and music to pay their respect. उन लोगों ने अपना आदर उनको कैसे दिया उस वृक्ष को? तो वो लोग किसके साथ आए? फूलों की माला के साथ आए, लैंप, लैंप से यहाँ रिलेटेड है दिया, दिया के, दिया को लेकर के आए, एंड म्यूजिक टू पे, और ढोल वगैरह लेकर के आए ताकि जो है क्या करे, उसकी अच्छे से पूजा कर सके और जो Tree-Goddess है देवदार, देवदार में वृक्ष में Tree-Goddess जो है उनको मना सके। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नंबर फिफ्थ है how did the goddess indicate that she had understood what was to happen? कहा जा रहा है कि जो गॉडेस थी, देवी, ये कैसे दर्शाती है, कैसे वो दिखाती है कि उसे सब कुछ जो है वो समझ आ गया कि क्या होने वाला है। ठीक है, चलिए इसका आंसर देखते हैं।
The goddess remained quiet for few moment and all her lips began to whisper. जब Tree Goddess को काटा जाने लगा deodar वृक्ष को, तो पहले तो एकदम शांत हो गई वो वृक्ष, उसके बाद क्या हुआ, अचानक से उसकी सारी पत्तियाँ जो है वो हड़बड़ाना स्टार्ट हो गई। इससे पता चलता है कि वो समझ गई कि हाँ ये लोग क्या करने वाले हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नंबर सिक्स है, Why did the Tree-Goddess wish to be felled in three parts? कहा जा रहा है कि जब Tree Goddess यानी कि deodar वृक्ष को जब काटा जा रहा था तो उन्होंने ये इच्छा क्यों जाहिर की कि मुझे तीन पार्ट में काटा जाए, तीन भागों में काटा जाए बारी बारी से। ठीक है, तो इसका आंसर है the Tree-Goddess said that dozen of young deodar tree have sprung from her. If she fell in one mighty stroke, her weight would certainly crush and all her children to death. Tree-Goddess ने कहा कि छोटे-छोटे बहुत सारे ऐसे यंग deodar हैं, मतलब छोटे-छोटे deodar वृक्ष हैं जो हमारी छाया के नीचे वो लोग अभी पल बढ़ रहे हैं। यदि मुझे एक बार में यदि काट करके गिरा दिया जाए तो मैं इतनी विशाल हूँ कि क्या होगा, सारे जितने भी यंग जो है वो अभी आने वाले जो वृक्ष हैं, छोटे-छोटे से पौधे, वो सारे मर जाएँगे। इसलिए वो मेरे क्या है, वो एक, एक तरह से मेरे बच्चे हैं, वो उनकी मृत्यु हो जाएगी। इसलिए मैं चाहती हूँ कि मुझे तीन भाग में काटा जाए। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट आपका है word power. चलिए क्या है देखते हैं अगला क्वेश्चन इसमें। Find the synonym same meaning of the following words from the text. कहता है कि बुक में जो है क्या करना है, आपको कुछ कुछ वर्ड्स दिए हुए हैं, उनका सिनोनिम निकालना है, मतलब समान अर्थ वाले शब्द को निकालना है। ठीक है, चलिए क्वेश्चन देखते हैं। इसमें वर्ड्स हैं आपके powerful, attractive, sufficient, tough and shelter. ये फाइव वर्ड्स दिए हुए हैं, इनको क्या करना है, इनके मीनिंग के साथ जो है उसको देखना है। तो पावरफुल, ठीक है, पावरफुल का क्या होगा, स्ट्रेंथ। ठीक है, पावरफुल मतलब क्या होता है, शक्तिशाली, और स्ट्रेंथ मतलब भी क्या होता है, शक्तिशाली। नेक्स्ट वर्ड है आपका अट्रैक्टिव। अट्रैक्टिव का क्या होगा, मैग्निफिसेंट। अट्रैक्टिव मतलब क्या होता है, आकर्षित करने वाला, और मैग्निफिसेंट भी क्या होता है, विशाल। तो जब विशाल कोई भी चीज़ होता है तो वो भी क्या करता है, आकर्षित ही करता है। नेक्स्ट है सफिशियंट। सफिशियंट का क्या होता है कि काफ़ी है या फिर पर्याप्त, एक तरह से कहें एनफ। इसका आंसर क्या हो जाएगा, एनफ। एनफ की, एनफ भी क्या होता है, पर्याप्त। ठीक है, नेक्स्ट है टफ। टफ क्या होता है, टफ का आंसर होगा हेवी। टफ का अर्थ होता है काफ़ी कठिन, और हेवी का मतलब भी होता है उसी तरह कठिन या भारी। ठीक है, नेक्स्ट है आपका, अ, लास्ट वन शेल्टर। शेल्टर का क्या होगा, शेड। ठीक है, शेल्टर का अर्थ क्या होता है, आश्रय देना या फिर किसी को अपनी छत्र छाया में रखना। शेड मतलब भी क्या हो जाता है कि उसको अपने छत्र छाया में रखना, छत्र छाया होता है। ठीक है, तो इस तरह से हम लोगों ने इस चैप्टर का क्वेश्चन आंसर कंप्लीट किया। उम्मीद है आप सबको पसंद आया होगा। ठीक है, आप लोग वीडियो पॉज करके इस सारे क्वेश्चन आंसर को कर लीजिएगा। यदि ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।